हेलो व्यूअर्स, मैं नीलम आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Mma's Creativity में। और आज की क्रिएटिविटी में हम बनाने वाले हैं मूली के पराठे, जो कि आप समझ चुके हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले मूली को धो करके छील लिया है अच्छे से और इसके पत्तों को अलग कर दिया है एक साइड में। और ये देखिए, अब हम इन सब मूलियों को घिया कस करेंगे। इसमें मैंने जो बड़े वाले निशान हैं इससे घिया कस कर रही हूँ। आपको जो अच्छा लगे उसी से करें, बाकी बड़े वाले से करने से ये स्टफिंग अच्छी और सुंदर दिखती है, तो इसलिए मैं बड़े वाले निशान से कर रही हूँ। इस प्रकार से हम सभी मूलियों को कर लेंगे। ये देखिए, सभी मूलियों को मैंने घिया कस कर लिया है। अब इसमें जो मूली के जो पत्ते थे वो मैंने यहाँ पे लिए हैं। इनकी जो मोटे वाली जो डंडी होती हैं वो सभी मैंने निकाल करके अलग कर ली हैं और सिर्फ ये पत्ते पत्ते मैंने लिए हैं और इनको यहाँ पे इसी में मिक्स कर लेंगे हम। ये मिक्स करने से पत्ते का जो कलर और सुंदर हो जाता है। तो इन सभी को काट लेते हैं। ये देखिए, ये कट करके तैयार हो चुका है। और अब इसमें हम नमक मिला देंगे। नमक मिलाने के बाद इसको अच्छे से एक साइड में रख देंगे और तब तक हमारा आटा तैयार कर लेते हैं। ये आटा ले लिया मैंने यहाँ पे, इसमें नमक डाल दिया है और ये अजवाइन और जीरा मैंने यहाँ पे ले लिया है। इनको थोड़ा अच्छे से कूट लेंगे ताकि जब मूली की वजह से बदहजमी वो होते हैं वो गैस वगैरह ना हो, इसके लिए इसको कूट करके इसमें हम मिक्स करेंगे। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो ये देखिए, अगर आप आटे में डालना भूल जाएं तो स्टफिंग में भी इसको डाल सकते हैं। देखिए, अब इसको हम मूली पे जो नमक लगाया था इसकी वजह से इसका मूली का जो पानी है वो बिल्कुल अच्छे से निकल जाएगा। और ये पानी मैं बाहर नहीं डालते हुए आटे में ही यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे फेंक भी सकते हैं, बट मैं इसी आटे में लगाने के लिए यूज लूँगी इस पानी को। और एकदम टाइटली इसको मूली को दबाते हुए पूरा पानी हमने निकाल लिया है। और अब नॉर्मल पानी से हम इस आटे को अच्छे से लगा लेंगे, जैसे नॉर्मल रोटी के लिए लगाते हैं उसी प्रकार हम लगा लेंगे। ज़्यादा नरम ना लगाएं आटे को, थोड़ा टाइट ही अच्छा रहेगा स्टफिंग के लिए। और ऐसे करते हुए ये देखिए, हमने आटा लगा करके तैयार कर लिया है और इसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। तब तक हमारी स्टफिंग देख लेते हैं। ये देखिए, अगर आपको लगे इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा हो तो आप दोबारा से इसको हाथ से दबाते हुए निचोड़ लें। और यहाँ पे मैंने इसमें डाल लिया है एक चम्मच लाल मिर्च और ये मैंने अदरक ली थी जो कूट ली थी मैंने, और ये छोटी कटी हुई दो लाल हरी मिर्च ले ली है, सॉरी।
इनको इसी में हम मिला लेंगे। और यहाँ पे ये दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। और इनको सबको अच्छे से मिलाने के बाद में हम इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि पहले जो नमक डाला था वो तो जब हमने इसको हाथ से दबा करके पानी निकाला था तब उसी समय निकल चुका है। अब दोबारा से हम इसमें नमक डालेंगे, लेकिन वो ध्यान रखें कि सबसे लास्ट में हम डालेंगे ताकि मूली ज़्यादा पानी ना छोड़े और हमारी स्टफिंग ख़राब ना हो। तो इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए, ये हमारे मसाले मिल चुके हैं। अब हम लास्ट में इसमें दो चम्मच नमक डालेंगे और इसको नॉर्मली मिला करके हम छोड़ देंगे और ये हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। अब हम पराठा के लिए लोई बना लेंगे, जैसे नॉर्मल रोटी की बनाते हैं उसी प्रकार से, और सूखा आटा लगाते हुए इसको बेल लेंगे। देखिए, नॉर्मल रोटी जैसा बेल करके हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। देखिए, ये मैंने इसमें डाल दिया है और इसको प्लेट्स डालते हुए एक के ऊपर एक ऐसे करते हुए बड़े इजी तरीके से बन जाएगा। और इसको पहले वाले कॉर्नर को अंदर की साइड डालते हुए बाकी को इसके ऊपर करते हुए हम इसको पूरा पैक करके बंद कर देंगे और हाथ से थोड़ा इक्वल इसको कर देंगे मसाले को, ताकि जब हम बेलें तो वो फटे नहीं। और वापस सूखा आटा लगा करके इसको बेल लेते हैं। बेलते वक्त ध्यान रखें, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट हाथ से बेलें, ज़्यादा ज़ोर दबाव ना दें इस पर। और ये देखिए हमारा पराठा बिल्कुल बन करके तैयार हो चुका है। अब इसको हम सेक लेते हैं। ये तवा हमारा गर्म हो चुका है और यहाँ पे मैंने घी ले लिया है बनाने के लिए। और ये एक साइड से सिकने के बाद हम इसे पलट देंगे और तब तक हमारे दूसरे पराठे की हम तैयारी कर लेते हैं। ध्यान रखें पराठा बिल्कुल सिकना चाहिए दोनों साइड से, उसके बाद में हम उस पर घी डालेंगे, घी या ऑयल जो भी आप यूज़ करें, लेकिन पराठा दोनों साइड से बिल्कुल रोटी के जैसे पूरा सिक करके तैयार हो जाए, उसके बाद में उस पर घी लगाएंगे। ये देखिए हमारा पराठा तैयार हो चुका है दोनों साइड से। अब हम इस पर घी डालते हुए इसको अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए हमारा पराठा तैयार हो चुका है।
और हम दूसरा पराठा तैयार कर रहे हैं हमारा, ये हमारा बिल करके तैयार हो गया है। पहले वाले के जैसे इसको भी हम सेक लेंगे। बस इसमें ध्यान यही रखना है कि जब तक दोनों साइड से वो सेके नहीं, हमें इस पर घी नहीं लगाना है, वरना ये ठंडा होने के बाद में कच्चे जैसा दिखाई देगा। और टेम्परेचर हमें मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई होने पे वो जलने लगेगा पराठा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और अगर बिल्कुल लो रखेंगे तो वो बहुत देर तक पकेगा नहीं। और ये देखिए, हम दूसरा अगले वाला हमारा पराठा तैयार कर लेते हैं। और ऐसे करते हुए हम सभी पराठे हमारे बना लेंगे। अगर गाइज़ आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और पास में दिखाई दे रही घंटी को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ऐसे करते हुए हम हमारे सभी पराठे बना लेंगे। ये देखिए हमारे फूले फूले पराठे बन करके तैयार हो चुके हैं। आप भी एक बार recipe ज़रूर ट्राई करें। ये हमारा सिक करके तैयार हो चुके हैं पराठे। और ये देखिए, मूली सर्दी में ही आती है और सर्दी में घी भी खाया जाता है तो घी इसके ऊपर अच्छे से लगाएँ बनाने के बाद में। और फिर पराठा खा करके देखें और कैसा लगा मेरे को ज़रूर बताएँ। और ये देखिए मैंने इसके ऊपर हरी मिर्च के साथ पराठा और घी मिला दिया है और आप अच्छे से खाएँ। और ये देखिए, ये मैं आपको काट करके इसकी स्टफिंग दिखा देती हूँ। ये देखिए, हमारा पराठा बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हुए हैं। और ये हमने थाली लगा दी है। Thank you for watching.